तो क्या अभी भी शरत पवार के साथ बादचीत चल रही है? हम बार-बार देखते हैं कि शरत पवार अजित पवार को जाके मिलते हैं, बादचीत होती है, कभी जाके पाउं छू लेते हैं, कि आप मान लिजे कुछ बादचीत चल रही है या वो मामला आप खतम हो चुका है? अजित पवार जी की कोई बाचीत नहीं चल रही है, अजित पवार जी के साथ चल रही होगी, तो मुझे पतान नहीं है। तो आज की स्थिति में आपका अलायंस अजीत पवार के साथ में और उनी के पास NCP की कमान जाएगी जिस तरीके से कि एलेक्शन कमिशन में शिवसना का फैसला हुआ है लोग कहते हैं कि बीजे पी इंशुर कराती है कि पार्टी तो और पार्टी हाथ में ले लो तो आप ऐसा क्यों करते हो कि आपकी पार्टी टूप्टी है आपकी पार्टी आपने बचाने चाहिए हमने थोड़े ठेका नहीं है हमारे पॉलिटिक्स में तो हम लोगों को जहां पॉर्चुनिटी मिलेगी हम आगे जाएंगे और यह बात पक्की है कि पिछले 20 सालों में इलेक्शन कमिशन ने जिस प्रकार के निरने दिये है उन निरनेयों का आधार अगर हम माने तो मुझे लगता है कि NCP का या बीजेपी नंबर वन की पार्टी महराष्ट में बनी 2022 में भी जब यह मौका आया तब बीजेपी नंबर वन पार्टी होने के बावजूद आपने एकनाच चिन्दे को बुख्यमंत्री बनाया अभी चैलेंज आपके पास यह है कि आगे लोगसभा चुना होने वाले लोग चुनाओं के साथ आए ऐसी सूरत में आपका तीन पार्टी अलायांस किस तरीके से सीट डिस्टूपिशन करेंगा कि वह सबसे बड़ा चैलेंज होगा आप सबसे बड़ी पार्टी देखें आप बहुत हाइपोतेटिकल बात करते हैं राजनीते में ऐसी हाइपोतेटिकल होती नहीं है लेकिन मैं आपको एस लॉयर मैं लॉयर भी हूँ एस लॉयर बताता हूं कि जिसने इलेक्शन कमिशन का शिवसेना की मामले में फैसला पढ़ा है वो यह 100% समझ सकता है कि स्पीकर के सामने भी शिवसेना की केस ज़्यादा मजबूत है स्पीकर के सामने भी एकनाच चिंदे जी की केस ज़्यादा मजबूत है यह तो क्या है कि जो शरत्पवार जी का गुठ है या उद्धो ठाकरी जी का गुठ है ये बार-बार ये चीजे फैलाता है क्यों फैलाता है अभी कुछ लोग उनके पास बचे हुए है उनको पचाना है उनको उनके मन में एक होप रखना है कि नहीं नहीं देखो ये डिस्कॉलिफा हो सकते हैं वापिस हम आ सकते हैं ये होप उनके मन में जारी रहे इसलिए इस प्रकार के बाते फैलाने का प्रयास करते हैं आप किसी भी अच्छे लॉयर को शिवसेना के मामले में इलेक्शन कमिशन ने दिया हुवा फैसला सुप्रि अहम बात रखी हैं उन्होंने कि 10th schedule में विप का फैसला कैसे करना है उसका guidelines उन्होंने एक तरीकी से दियो हुए जो आज तक कभी हुई नहीं थी उन्होंने कहा है कि पहले speaker को ये तै करना है कि political party कौन सी है और election commission के फैसले के आदार पर वो तैह नहीं हो सकता जून 2022 में political party किसके हाथ में थी उसके आदार पर ये फैसला होगा ऐसे में speaker के सामने चुनाओती है आप नहीं मानते देखिए speaker इसमें क्या करेगा ये मैं preempt नहीं कर सकता as a lawyer as a lawyer मैं बोलता हूँ कि मैं आपको वापिस बोलता हूँ साहिल जी एक बार आप शिवसेना के मामले में कि election commission ने जो फैसला दिया है उस फैसले को पढ़ लीजिए उस फैसले में आपको जो speaker फैसला कर सकते हैं उसके sits उसमें आपको दिख जाएंगे उसमें दिख जाएंगे आखिर speaker ने क्या फैसला करना है तो speaker को तै करना है और मैं तो ऐसा कहता हूँ कि honorable supreme court ने इतना wide power दे दिया है speaker को कि now original political party भी speaker को तै करना है उस political party का विप वैलिड को ने ये भी speaker को तै करना है तो मुझे लगता है speaker करेंगे मैं जहां तक शिवसेना की बात करता हूँ या एकना चिंदे जी की बात करता हूँ as a lawyer मैं अगिन वह रहा हूँ as a lawyer मेरा ये मानना है it's a solid case absolute solid case क्योंकि इसी के आधार पर कई लोग कह रहें कि अजीत पवार कह रहें कि चायद उनको चीफ मिनिस्टर बनने का मौका मिल सकता है छे मेने मुझे दीजे बार बार वो कहते हैं कि छे मेना मुझे दीजे मैं चीफ मिनिस्टर बनके सारा चीज बदल के दिखा दूगा क्या इस तरीकी की कोई वादा उनको किया गया है या देखिए पहली बात तो छे मेने में कोई चीजे नहीं बदलती तो अजीत दाड़ा को जब बनना है पूरे पात साल के लिए बनाएंगे ये कोई छे मेने के वगरे से कुछ रहेंगे आप अजीत पवार को चीजे बनाएंगे पात साल के लिए जब आएगा मोका तब अभी तो मैं आपको बहुत स्पश्ट्रूप से कहता हूं एकनाच शिंदेजी चीफ मिनिस्टर है एकनाच शिंदेजी चीफ मिनिस्टर रहेंगे लोग सभा का चुनाओ हो विदान सभा का चु दलने वाला है महाराश्टर में चीफ मिनिस्टर नहीं बदलेंगे नहीं बदलेंगे